एक बार की बात है, घूमती फिरती नदियों और झूलती पहाड़ों के बीच एक छोटा सा गांव था जिसका नाम HarmonyHaven था। HarmonyHaven के गांव वाले अपनी दयालुता, उदारता और सबसे अहम बात यानी अपनी एकता के लिए दूर दूर तक जाने जाते थे। गांव के दिल में एक शानदार प्राचीन पेड़ खड़ा था जिसे एकता वृक्ष कहा जाता था। पेड़ के पास जुड़ी कहानियों में ये बताया जाता था कि जब तक लोग एकजुट रहेंगे तब तक इस पेड़ की जादुई शक्तियों से गांव में समृद्धि और खुशी आएगी। एक दिन एक series of misfortunes HarmonyHaven पर आ गई। गांव के लोगों को मुश्किलों का सामना पड़ा और वे दूसरों को दोष देने उत्सुक हो गए। फ्रस्ट्रेशन और डिस्कॉर्ड जैसे जंगल की आग फैल गए, जो कभी खुश गांव पर छाया नहीं डालती थी। उस उथल पुथल में एक बूढ़ी महिला ग्रैनी रोज नाम से जानी जाती थी, जो बुद्धिमत्ता के लिए मशहूर थी। उन्होंने गांव वालों को संबोधित किया। वो सभी को एकता वृक्ष की शाखाओं के नीचे इकट्ठा कर उनसे कोमल लेकिन दृढ़ आवाज में बात करते हुए बोली, चलिए हम अपने पूर्वजों के सबक को न भूलें जो इस स्वर्ग को प्यार, सहयोग और समझ की नींव पर बनाया था। ग्रैनी रोज के शब्दों से प्रेरित होकर ग्रामीणों ने अपने अंतरों को दूर करके साथ मिलकर उनके सामने आने वाली चुनौतियों का सामना किया। हर व्यक्ति ने अपनी अपनी शक्ति से योगदान दिया, संसाधनों को बांटा और एक दूसरे का सहयोग किया। जब गांव वालों ने हाथ मिलाकर काम किया, एक बेहतरीन बदलाव हुआ। लोगों की वास्तविक एकता को महसूस करते हुए एक नर्म, जादुई चमक फैलने लगी थी जो एकता के पेड़ से निकलती थी। धीरे धीरे लेकिन स्थिरता से सूखा खत्म हुआ और फसलें फिर से फलने लगीं। HarmonyHaven पड़ोसी गांवों के लिए प्रेरणा का एक बीकन बन गया था और यात्रियों ने उस गांव की कहानियों पर आश्चर्य व्यक्त किया जहां एकता ने विपदा को परास्त कर दिया था। सीखा सबक स्पष्ट था। जब एक समुदाय चुनौतियों का सामना करने के लिए एकजुट होता है तो वह अटूट शक्ति बन जाता है। उस दिन से आगे HarmonyHaven के लोग अपनी एकता का जश्न मनाते रहे और यूनिटी ट्री उन्हें याद दिलाता रहा कि मुश्किल समयों में भी साथी होने की खुशी किसी भी बाधा को पार कर सकती है। गांव न केवल समृद्धि में बल्कि हर एक ग्रामीण के बीच जुड़े बंधनों की गर्माहट में भी फलता फूलता रहा।